Arvind Kejriwal एक तरफ कुर्सी से चिपके रहने के लिए दिल्ली में जनता की राय जुटा रहे हैं। हालांकि इस रायशुमारी का नतीजा केजरीवाल के पक्ष में ही होगा, ये सब पहले से ही जानते हैं। लेकिन केजरीवाल की इस सियासत की वजह से पार्टी में भगदड़ के हालात हैं। आम आदमी पार्टी के एक विधायक ने इसी वजह से पार्टी से इस्तीफा दे दिया और केजरीवाल की सत्ता लोलुपता और भ्रष्टाचार की वजह से दो और विधायक कभी भी पार्टी छोड़कर जा सकते हैं। गुजरात में पार्टी के नेता और विधायक Bhupat Bhayani ने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। भयाणी के इस्तीफे को विधानसभा अध्यक्ष शंकर चौधरी ने स्वीकार भी कर लिया। Bhupat Bhayani पिछले साल हुए विधानसभा चुनावों में आम आदमी पार्टी के टिकट पर जीतकर विधायक बने। भयाणी बीजेपी में शामिल होंगे। गुजरात में आपको यह बड़ा झटका है। बीजेपी सरकार के एक साल पूरा होने पर लगा है। आम आदमी पार्टी ने गुजरात विधानसभा चुनाव में पांच सीटें जीती थीं। भयाणी के इस्तीफे के बाद अब गुजरात विधानसभा में पार्टी के विधायकों की संख्या चार रह गई है। पार्टी के दो और विधायक सुधीर मकवाणा और सुधीर वाघानी भी इस्तीफा देने की तैयारी में हैं। अगर इन दोनों ने भी पार्टी से इस्तीफा दे दिया तो फिर से उन्हें चुनाव लड़ने की जरूरत नहीं रह जाएगी और तीनों की विधानसभा की सदस्यता बच जाएगी। ऐसा नहीं होने की सूरत में भयाणी को विधानसभा से इस्तीफा देना होगा और चुनावों का सामना करना होगा। गुजरात आम आदमी पार्टी में पहले भी कई बड़े नेता और पदाधिकारी इस्तीफा देकर बीजेपी ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन लोकसभा चुनाव के पहले विधायकों का इस्तीफा पार्टी के लिए तगड़ा झटका है। Bhupat Bhayani के विसावदर से जीतने के बाद से ही बीजेपी में जाने की अटकलें लग रही थीं। पाटीदार समुदाय से आने वाले Bhupat Bhayani बीजेपी से टिकट नहीं मिलने पर आम आदमी पार्टी से चुनाव लड़े थे। उन्होंने 2022 के चुनावों में बीजेपी के उम्मीदवार और हर्षद रिबिडिया को हराया था। हर्षद Congress के विधायक थे और वे चुनाव से पहले Congress छोड़ बीजेपी में चले गए थे, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा। Bhupat Bhayani के इस्तीफे के बाद अब विसावदर में एक बार फिर चुनाव होगा। गुजरात आम आदमी पार्टी के पांच विधायकों में शामिल Bhupat Bhayani के इस्तीफे से राजनीति गर्मा गई है। विधायक पद से इस्तीफा देने के बाद Bhupat Bhayani ने अपनी प्रतिक्रिया में कहा कि मैं तो पहले से ही बीजेपी में हूं। जूनागढ़ जिले और लोकसभा में आने वाली विसावदर सीट पाटीदार बाहुल्य है। बीजेपी के दिग्गज नेता और राज्य के मुख्यमंत्री रहे दिवंगत केशुभाई पटेल भी इसी सीट से विधानसभा में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। आम आदमी पार्टी से इस्तीफा देने वाले भयाणी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष से आम आदमी पार्टी से मुलाकात कर चुके हैं। जूनागढ़ के विसावदर सीट से विधायक भयाणी ने पिछले साल दिसंबर में भी भाजपा में शामिल होने के संकेत दिए थे। हालांकि बाद में उन्होंने यू टर्न ले लिया था। उन्होंने जनता से मिले फीडबैक का हवाला देते हुए कहा था कि वो आम आदमी पार्टी के सिंबल पर जीते हैं और इसी के साथ बने रहेंगे। Bhupat Bhayani के बाद और दो विधायकों को लेकर चर्चा है कि वे आम आदमी पार्टी का साथ छोड़ सकते हैं। सूत्रों का कहना है कि बोटाद से विधायक उमेश मकवाणा और गरियाधर से विधायक सुधीर वाघानी भी जल्द ही इस्तीफा दे सकते हैं। यदि ऐसा होता है तो लोकसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी के पास दो ही विधायक बचेंगे।
गांधी परिवार के खास करीबी Dheeraj sahu ने चुनावी हलफनामे में अपने ऊपर करीब ढाई करोड़ का कर्ज बताया था और कुल संपत्ति अड़तीस करोड़। लेकिन जब उसके ठिकाने रुपए उगलने लगे तो इतना बड़ा पहाड़ बन गया जिसका कि आयकर विभाग के अधिकारियों ने अंदाजा भी नहीं लगाया होगा। लेकिन इतने से Dheeraj sahu का खजाना खाली नहीं हुआ। आयकर विभाग को यह संदेह है कि जितना मिला है उससे कहीं ज्यादा रकम अब भी Dheeraj sahu ने छिपा कर रखी है। इसके लिए आयकर विभाग उसके छत की खुदाई करने की तैयारी में है। सूत्रों का कहना है कि ईडी मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से पूरे मामले की पड़ताल कर सकती है। सूत्र बताते हैं कि साहू के रांची के रेडियम रोड पर स्थित घर की आयकर विभाग तलाशी ले रहा है और इस घर की खुदाई भी हो सकती है, क्योंकि इतनी बड़ी बरामदगी के बाद संदेह जताया जा रहा है कि साहू ने इससे भी बड़ा खजाना छिपा कर रखा हो सकता है। साहू के ठिकानों से करीब पांच सौ करोड़ रुपए मिले हैं। इसके अलावा सत्रह किलो सोना भी मिलने की बात कही जा रही है। एजेंसी की कार्रवाई में यह देश में अब तक का सबसे बड़ा नकदी की बरामदगी का मामला है। छह दिसंबर दो हज़ार तेईस को आयकर विभाग ने झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल की अलग-अलग जगहों पर एक साथ ये कार्रवाई शुरू की थी। छापेमारी की कार्रवाई छह दिन तक चली। इतनी बड़ी बरामदगी के बाद सवाल उठता है कि इस पैसे का क्या होगा। आयकर नियमों के मुताबिक अघोषित आमदनी पकड़े जाने पर टैक्स के साथ जुर्माने का भी प्रावधान है। ऐसा नहीं है कि घर में कैश रखना गैर कानूनी है या कैश रखने की कोई कानूनी सीमा तय है, लेकिन ये कैश कहां से आया, इसका सटीक और वैध सोर्स होना चाहिए। छापेमारी के दौरान घर से बरामद नकदी के सोर्स और कानूनी दस्तावेज मुहैया नहीं करवा पाने पर यह अवैध धन कहलाता है। इसे काली कमाई से अर्जित संपत्ति माना जाता है। इस तरह की अघोषित आमदनी पर टैक्स स्लैब के हिसाब से तीन सौ फीसदी तक टैक्स और जुर्माना लगाया जा सकता है। छापेमारी में जब्त नकदी का आकलन करने के बाद इसका पंचनामा फाइल किया जाता है। ऐसे किसी भी मामले की जांच IT विभाग की जांच यूनिट करती है। ये यूनिट सभी विवरणों और खातों का अध्ययन करती है और साठ दिनों में ये मूल्यांकन रिपोर्ट तैयार की जाती है। एक बार मूल्यांकन आदेश तैयार हो जाने के बाद मामले के आरोपितों और संदिग्धों को अपनी आय का जरिया बताने का मौका भी दिया जाता है। बैंक अधिकारियों की मौजूदगी में जब्त की गई नकदी की सूची बनाई जाती है। इसके बाद नकदी केंद्र सरकार के बैंक खाते में जमा हो जाती है। जब्त की गई नकदी पर आयकर विभाग एक फाइनल कुर्की तैयार करता है और इसकी पुष्टि के लिए केस अदालत में जाता है और फिर केस खत्म होने तक जब्त की गई ये नकदी केंद्र सरकार के बैंक खातों में ही रहती है। जब तक सुनवाई पूरी नहीं हो जाती, इस पैसे का कोई भी किसी भी तरह का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। अदालत यदि आरोपित को दोषी ठहराता है तो ये पैसा सरकार का हो जाता है, लेकिन यदि अदालत आरोपी को बरी कर देता है तो सारा पैसा उस नकदी को उसे वापस कर दिया जाता है। दो युवकों ने दर्शक दीर्घा से छलांग लगाकर लोकसभा में अफरा तफरी मचा दी। दोनों ने पीले कलर का फॉग स्प्रे कर दिया। सदन में मौजूद सांसद दोनों को पकड़ने में जुट गए। एक को Congress के सांसद ने पकड़ा तो दूसरा हनुमान बेनीवाल के हत्थे चढ़ गया। सांसदों ने उन दोनों की कुटाई कर दी और सुरक्षा में तैनात कर्मचारियों के हवाले कर दिया। इस घटना पर सियासत तो आगे खूब होगी, लेकिन इस दौरान सदन में मौजूद Rahul Gandhi अपनी सीट पर ऐसे बैठा रहे जैसे कुछ हुआ ही नहीं। शोरगुल बढ़ा तो वे अपनी सीट से उठकर खड़े होकर देखने लगे और फिर बैठ गए, शायद ये सोचकर कि उनके हाथ कोई बड़ा सियासी मुद्दा लग गया हो। Rahul Gandhi के चेहरे पर खुशी की झलक भी दिखी। बावजूद सबके Rahul Gandhi अपनी सीट से एक इंच नहीं हिले। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने बताया कि लोकसभा अपने स्तर पर जांच कर रही है और इस तथ्य के बारे में दिल्ली पुलिस को भी निर्देश दिए गए हैं। रूल्स के मुताबिक संसद भवन के अंदर सुरक्षा अधिकारी लोकसभा स्पीकर को ही सुरक्षा की रिपोर्ट देते हैं। संसद में हमले के बाद चार लोगों को गिरफ्तार किया गया। चारों लोगों से पूछताछ की जा रही है। आज ही के दिन साल 2001 में हुए पार्लियामेंट अटैक की एनिवर्सरी भी थी और इस दिन दो लोग अपने जूते में फॉग कैन छिपाकर संसद के अंदर चले गए और इसके बाद संसद की कार्यवाही के दौरान अचानक एक शख्स बालकनी से नीचे कूदा और कूदते ही अपनी कैन से स्प्रे कर दिया। अचानक संसद में पीले कलर का धुआं तैरने लगा। धुआं देखते ही अफरा तफरी मच गई। संसद में मौजूद सुरक्षा के जवानों ने तत्काल दोनों आरोपियों को हिरासत में ले लिया और इसके बाद दो आरोपियों को संसद के बाहर से पकड़ लिया गया। इससे पहले साल 2001 में संसद पर आज ही के दिन अफजल गुरु ने हमला किया था। इस हमले ने पूरे देश को सन्न कर दिया था। इतिहास का सबसे बड़ा हमला था। इस हमले में 21 साल बाद आज फिर वही ऐतिहासिक क्षण देखने को मिला है। नए पार्लियामेंट के करीब तीन महीने बाद ही उसकी सुरक्षा में एक बड़ी चूक देखने को मिली। हमले से पहले एक महिला ने संसद के बाहर जमकर हंगामा किया था। महिला की पहचान नीलम पुत्री कौर सिंह के रूप में की गई है। नीलम हिसार के रेड स्क्वायर के रहने वाली बताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक महिला सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रही है। बुधवार को महिला ने संसद के बाहर प्रदर्शन किया था। घटना के तत्काल बाद दोनों लोगों को पकड़ लिया गया। इसके अलावा संसद परिसर के बाहर प्रदर्शन कर रहे दो अन्य लोगों को भी हिरासत में ले लिया गया है। इस बीच दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के इंस्पेक्टर कई टीम्स के साथ संसद के अंदर पहुंचे। ये टीम संसद के अंदर हिरासत में लिए गए लोगों से पूछताछ करेगी। वहीं संसद परिसर के बाहर से पकड़े गए प्रदर्शनकारियों से संसद मार्ग थाने में पुलिस पूछताछ करेगी। इस बीच आईबी की टीम भी संसद मार्ग थाने पहुंच गई। संसद भवन के अंदर पहुंचने वाले एक आरोपी का नाम सागर शर्मा है, वहीं दूसरे का नाम मनोरंजन है। इसके अलावा संसद परिसर के बाहर से पकड़े गए प्रदर्शनकारियों का नाम अमोल शिंदे और नीलम बताया गया है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक इन दोनों ने मैसूर से बीजेपी सांसद के कनेक्शन से संसद भवन में प्रवेश करने का पास बनवाया था। अमोल और नीलम के पास से जब्त सामान की फॉरेंसिक जांच के लिए फॉरेंसिक जांच दल की वैन संसद मार्ग थाने निकल गई है। ये मोबाइल फॉरेंसिक वैन होती है जिसमें मौके पर ही फॉरेंसिक जांच की जाती है। संसद मार्ग थाने के अमोल शिंदे और नीलम को हिरासत में रखा गया है।
Rahul Gandhi, नीतीश कुमार, Lalu Yadav और अखिलेश जाति की गिनती करते रह गए और उनकी ही सियासी पिच पर बीजेपी ने ऐसा दांव चल दिया कि Lalu Yadav और Akhilesh Yadav की जमीन हिल गई। लेकिन बीजेपी का आखिरी दांव Congress को भी गहरे तक हिलाकर रख गया। Congress ब्राह्मण, दलित और मुस्लिम वोट के सहारे दशकों तक राज करती रही। वक्त बदला तो ओबीसी की सियासत तेज हुई तो Congress ने ब्राह्मणों से किनारा कर लिया। पिछड़ों की सियासत की ऐसी धूम मची कि ब्राह्मण सियासत के हाशिए पर चले गए। लेकिन PM Modi ने राजस्थान में ब्राह्मण को सीएम बनाकर एक तरह से Congress को चौंका दिया। बीजेपी ने राजस्थान में Bhajan lal sharma को मुख्यमंत्री पद की जिम्मेदारी सौंपी, जो ब्राह्मण चेहरा हैं, और इसके साथ ही मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी एक एक डिप्टी सीएम को ब्राह्मण चेहरे पर दांव चल दिया, जिसे लेकर Congress नेता Acharya Pramod Krishnam की प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने Congress के जले पर नमक छिड़कते हुए बीजेपी के इस कदम की तारीफ की। Acharya Pramod Krishnam अक्सर अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में रहते हैं। वो कई बार पार्टी लाइन से हटकर भी बयान देते हैं, जिसकी वजह से उन पर कई तरह के सवाल भी उठते हैं। इस बार भी उन्होंने तीनों राज्यों में बनाए मुख्यमंत्रियों को लेकर प्रधानमंत्री मोदी के फैसले की तारीफ की। उन्होंने राजस्थान में मुख्यमंत्री और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में एक एक ब्राह्मण डिप्टी सीएम बनाए जाने के फैसले को लेकर भी शुभकामनाएं दी। ये बयान ऐसे में और अहम हो जाता है जब Congress लगातार जातीय जनगणना की मांग कर रही है। Acharya Pramod Krishnam ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट शेयर करते हुए कहा कि राजस्थान में ब्राह्मण को मुख्यमंत्री और छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश ब्राह्मणों को उप मुख्यमंत्री बनाए जाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी को साधुवाद एवं अन्य सभी नवनिर्वाचित सीएम और डिप्टी सीएम को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। तीनों राज्यों में जीत के बाद बीजेपी ने जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान, वसुंधरा राजे सिंधिया और डॉक्टर रमन सिंह की जगह नए चेहरों को तरजीह दी, उसे आगामी लोकसभा चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है। इन नए चेहरों के जरिए साथ ही पार्टी ने जातीय समीकरण को भी साधने की कोशिश की। राजस्थान में जहां पार्टी ने ब्राह्मण चेहरे Bhajan lal sharma को सीएम बनाया, तो वहीं मध्य प्रदेश में Mohan Yadav ओबीसी और छत्तीसगढ़ में आदिवासी नेता विष्णुदेव साय पर दांव चला है। तीनों राज्यों में दो दो डिप्टी सीएम भी बनाए गए हैं। Bureau report, news of India. दूसरों के भरोसे सियासत करने वाली Congress में माथापच्ची जारी है। वजह तीन राज्यों में मिली करारी हार है, जिसे एक झटके में ही वो हार गई और अब हार के कारणों की तलाश की जा रही है। Congress की दिक्कत यह है कि सियासी पिच तो वो खुद तैयार करती है, लेकिन जब मैच की बारी आती है तो उसके हिस्से में हार के अलावा और कुछ नहीं आता। वजह यह कि Congress में फैसला आज भी एक परिवार की तरफ से लिया जाता है। नैतिकता, वोट बैंक, बीजेपी द्वारा लगाए जाने वाले परिवारवाद के आरोपों से बचने के लिए Congress ने अध्यक्ष पद की कुर्सी पर खड़गे को तो बैठा दिया, लेकिन कुछ ही दिनों में क्षत्रपों ने खड़गे के हंटर को बेअसर कर दिया। नतीजा, तीन राज्यों में हुई हार के बाद प्रदेश अध्यक्ष या सीएलपी लीडर के त्यागपत्र पर रार मच गई।
वजह यह कि Congress के पास दस लोगों से सौ गुना फायदा लेने की मोदी तकनीक नहीं है और न ही पार्टी के पास मोदी जैसा हंटर है। Congress इसी तकनीक और हंटर से हर बार पिट जाती है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हार क्यों हुई, इस पर पार्टी ने चर्चा की, मगर कोई त्याग पत्र नहीं हो सका। वजह यह कि मल्लिकार्जुन खड़गे की पार्टी में चल नहीं रही, बड़े नेता उनको कतई भाव नहीं दे रहे। Congress और भाजपा में यही फर्क है। भाजपा में केंद्रीय स्तर पर जो फैसला होता है, शीर्ष नेतृत्व से लेकर निचले स्तर तक के कार्यकर्ता सभी उनका सम्मान करते हैं। Congress में इस बात को लेकर चर्चा हुई थी कि तीन राज्यों में हुई पराजय के बाद वहां के सीएलपी लीडर्स और प्रदेश अध्यक्षों का त्यागपत्र मांगा जाए। राज्यों के क्षत्रपों का दखल सोनिया गांधी, Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी वाड्रा तक रहा। चुनाव में अति आत्मविश्वास को लेकर कुछ नेताओं की तरफ इशारा हुआ, लेकिन उनके खिलाफ कुछ नहीं हुआ। चुनाव प्रचार के दौरान कई कमियां देखने को मिली, मगर प्रदेशों में क्षत्रपों ने अपनी पहुंच के चलते उन्हें नजरअंदाज कर दिया। इस मामले में कोई भी कार्रवाई नहीं हो सकी। खड़गे पार्टी के अध्यक्ष हैं, मगर हाईकमान कल्चर अभी खत्म नहीं हुआ है। अब खड़गे के लिए अपने विवेक के आधार पर कोई फैसला लेने की बात आती है, वे मजबूरी में सोनिया, प्रियंका और राहुल की तरफ देखते हैं। यही बात पार्टी के क्षत्रपों के लिए खुद को महफूज करने की स्थिति में ला देती है। जब तक पार्टी अध्यक्ष कुछ सोचते हैं तब तक टारगेट वाले नेताओं का बचाव हो जाता है। जैसा सोचा गया था कि खड़गे खुले हाथों से कठोर फैसले लेंगे, पर वैसा कुछ हुआ नहीं। पार्टी में मोदी जैसी सक्रियता नहीं दिखती। किसी के पर कतरे जाएं ऐसा तो बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ता। महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्यों में पार्टी प्रभारी की नियुक्ति तक नहीं हो पा रही है। किदवई कहते हैं कि पार्टी में कौन सा मुद्दा कब उठाया जाए, इस बाबत कोई चर्चा नहीं होती। ईवीएम का मुद्दा कब और किन परिस्थितियों में उठाया जाए, पार्टी को इसकी लाइन लेंथ का अंदाजा नहीं होता। PM Modi की तकनीक दस लोगों से सौ गुना फायदा, ये Congress या Rahul Gandhi को नहीं उठा पा रहे। भाजपा में किसी भी मुद्दे को उठाने के लिए पहले जमीनी स्तर पर होमवर्क किया जाता है, उसका नफा नुकसान देखा जाता है। भाजपा में प्रभावशाली मुद्दों को भुनाने की कला है और अगर छत्तीसगढ़ में आदिवासी, मध्य प्रदेश में यादव और राजस्थान में ब्राह्मण को सीएम बनाया गया है तो उसके लिए पार्टी ने कोई चांस नहीं लिया। जातिगत गणना और ओबीसी जैसे मुद्दे से पार्टी को जो नुकसान संभावित था उसका निराकरण कर दिया। PM Modi हर क्षेत्र में कम से कम दस लोगों से सौ गुना फायदा लेने की क्षमता रखते हैं, उन्हीं से ग्राउंड रिपोर्ट भी लेते हैं। केंद्रीय मंत्रियों को विधानसभा का चुनाव लड़ा दिया। ऐसे कठोर फैसले लेने के लिए Congress में माहौल तैयार करने से खड़गे चूक रहे हैं।